गुड मॉर्निंग बच्चों, अंतरा व्याकरण रचना कक्षा पाँच, और आज हम पढ़ेंगे बेटा पार्ट दो। पार्ट एक हम पूरा पढ़ चुके हैं। पार्ट दो, वर्ण विचार। सबसे पहले बेटा प्रश्न है, वर्ण किसे कहते हैं? हम मुख से कुछ शब्द बोलते हैं, उन शब्द को बोलने के लिए हमारे मुख से कुछ ध्वनियाँ निकलती हैं, उन ध्वनियों को ही हम वर्ण कहते हैं। उन ध्वनियों को ही हम वर्ण कहते हैं। जैसे मैंने लिखा राजा, आप समझना बेटा, जैसे मैंने लिखा राजा, अगर मैं राजा शब्द को, ये हमारा राजा एक शब्द है, मैं राजा शब्द को अलग-अलग ध्वनियों में लिख दूं, र प्लस आ, क्योंकि इस पर बड़े आ का डंडा आया है, प्लस ज प्लस आ, क्या हम इसके और टुकड़े कर सकते हैं? क्या हम र को और तोड़ के लिख सकते हैं? नहीं, क्यों? क्योंकि मैंने र के नीचे भी हलंत लगा दिया है, और ये हलंत लगाने का मतलब होता है कि इस पर अब स्वर की कोई भी मात्रा नहीं है। इसी तरह से मैंने ज के ऊपर भी जो मात्रा लगी थी बड़े आ की वो हटा दी है और उसके नीचे हलंत लगा दिया है, तो इसका मतलब ज के ऊपर भी कोई मात्रा नहीं है। अब हम इन शब्दों का, ये जो हमारे वर्ण हैं, यानी राजा हमारा शब्द है और इसके र प्लस हलंत, र प्लस आ प्लस ज प्लस आ, ये मैंने इसके वर्णों को बिल्कुल अलग कर दिया है। हम इन वर्णों को और टुकड़े नहीं कर सकते, इसी को हम वर्ण कहते हैं। तो देखो बच्चों, अब आप अपनी किताब में देखो वर्ण किसे कहते हैं। भाषा की वह सबसे छोटी इकाई जिसके हम और टुकड़े नहीं कर सकते, वर्ण कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं बच्चों? वर्ण। अब आप देखोगे वर्ण बोलते समय हमारे मुख से कुछ ध्वनियाँ निकलती हैं। इन ध्वनियों को व्यक्त करने के लिए कुछ ध्वनि चिन्ह निर्धारित किए गए हैं। ये चिन्ह अलग-अलग ध्वनियों के लिए अलग-अलग होते हैं। इन चिन्हों को ही हम वर्ण कहते हैं, जैसे अ, आ, क, ख, ग, छ, च, छ। वर्ण में निहित ध्वनि के टुकड़े नहीं किए जा सकते। उदाहरण द्वारा मूल ध्वनियों को स्पष्ट किया जा सकता है। जैसे राजा शब्द में चार ध्वनियां हैं जिनके हम टुकड़े नहीं कर सकते। हमने सिर्फ राजा शब्द के भी मैंने आप लोगों को बताया था बेटा, राजा शब्द के कि हमने इनको चारों को अलग करके लिख दिया। इन्हीं अखंड मूल ध्वनियों को वर्ण कहते हैं, क्योंकि हम इन ध्वनियों को र, जा, आ, ज, आ, इनको हम और टुकड़े नहीं कर सकते। इन्हीं ध्वनियों को हम वर्ण कहते हैं। भाषा की जो सबसे छोटी इकाई है वो क्या कहलाती है? वर्ण। तो हम वर्ण की जो है परिभाषा लिखेंगे तो हम क्या लिखेंगे? हम लिखेंगे भाषा की सबसे छोटी ध्वनि जिसके और टुकड़े नहीं किए जा सकते वर्ण कहलाती है। भाषा की सबसे छोटी ध्वनि जिसके और अधिक टुकड़े नहीं किए जा सकते वर्ण कहलाती है। तो बेटा आपको वर्ण की परिभाषा अपनी कॉपी में लिखनी है यहाँ से यहाँ तक, और उदाहरण जैसे डाल कर, उदाहरण डाल करके राजा शब्द लिखना है जो मैंने आपको अभी अभी कॉपी पे बताया है, उदाहरण डालकर वर्ण की परिभाषा, उसके बाद में फिर उदाहरण। फिर आगे देखिए, फिर दे रखा है आपको, अब जब ये है तो अब क्या आएगी, वर्णमाला आएगी। वर्णों का व्यवस्थित समूह वर्णमाला कहलाता है। हमारी हिंदी भाषा में हमारी वर्णमाला कहलाती है अ से लेकर के पूरे ज्ञ तक, उसी को हम वर्णमाला कहते हैं। और वर्णमाला में प्रत्येक वर्ण का अपना स्थान फिक्स है, उसी को ही हम वर्णमाला कहते हैं, यानी कि वर्णों का व्यवस्थित समूह वर्णमाला कहता, कहलाता है। अब आते हैं वर्णों के भेद। वर्णों के भेद जो हैं वो तीन भागों में बांटे हुए हैं, स्वर, अयोगवाह और व्यंजन। बेटा अभी तक आप दो ही प्रकार के पढ़ रहे थे, स्वर और व्यंजन। अब देखो, अब अयोगवाह भी आप पढ़ोगे। स्वर, स्वर सबको पता है कौन से होते हैं। उन स्वर उन वर्णों को कहते हैं जिनका उच्चारण में किसी भी अन्य वर्ण की सहायता हमें नहीं लेनी पड़ती, यानी हमें उस वर्ण को बोलने के लिए किसी और वर्ण की ज़रूरत नहीं होती, उसी को हम वर्ण स्वर कहते हैं। हिंदी में ग्यारह स्वर होते हैं और ये भी दो तरह से लिखे जाते हैं, एक तो मूल रूप में और एक उनके चिन्ह के रूप में। मूल रूप में अ से लेकर के ओ तक आपने पढ़े हैं स्वर हमारे अ, आ, ई, उ, ए, ए, ऐ, ओ, औ, ये सारे आपने पढ़े हैं। और इनकी मात्राओं के रूप में भी हम इनको लिखते हैं, जैसे अ की कोई मात्रा नहीं और बड़े आ का डंडा, स, सा, इस तरह से ये सारी मात्राएं आपको यहाँ पर बताई हुई हैं। तो देखो मात्राएं कैसे बताई हुई हैं बेटा आपको। जैसे आपने स्वर लिखे, स्वर हमारे कितने होते हैं, ग्यारह, ग्यारह स्वर हैं। तो इन स्वरों में क्या है, अ, आ, इ, ई, तो आप इन सबको लिखोगे, छोटी ये, बड़ी ये, ये तो हो गए इनके, क्या हो गए ये, ये हुए स्वर। और जो इनके दो रूप बताए थे मैंने, ये हो गया इनका मूल रूप, और इनकी मात्राओं में लगाते हैं, इसकी कोई मात्रा नहीं, ये इनकी मात्राएं हैं।
ये सारी क्या हैं बेटा? इनकी मात्राएं। इस तरह से इनके ये दो रूप होते हैं, ये मूल रूप होता है और ये इनके चिन्ह होते हैं। कि स्वरों को लिखने के लिए जो चिन्ह अंकित किए गए हैं उन्हीं को हम मात्राएं कहते हैं। इसके आगे का बेटा मैं कल पढ़ाऊंगी। अभी आपको वर्ण की परिभाषा और वर्णमाला की परिभाषा और वर्णों के भेद तीनों लिखने हैं और याद करने हैं।